वल्कम बेक गाईस आज हम लोग फिर से खेलने जो रहे हैं सुलवर से स्कोर्ड बंदा आ रहा है इसे मैंने डाउन करके पूरी तरीके से किलियर भी कर दिया है इसके पास देख लेते हैं क्या होता है इसके पास से मेडिकेट था आगे बढ़ते हैं और ये मिल चुका है मुझे UMP और ये काफी बहतरीन सा गन है सौट रेंज के लिए और मिड रेंज के लिए आगे बढ़ते हैं यहां और भी बंदा है उस तरफ फारिंग का बाज आया है उस तरफ चलते हैं यह रा बंदा और यहां पर मैंने दो बंदे को किलेर कर दिया है आगे बढ़ते हैं फड़ावट से इसके अंदर भी बंदा होगा क्योंकि इस पीक पर बहुत सारा बंदा लैंड किया है तो मुझे ढूरना पड़ेगा उस तरफ चलते हैं इसके अंदर जाना होगा तो मेरे पास एक अच्छा लूट तो हो चुका है जिससे हम लोग एके स्क्वाइड तो वाइप कर ही सकते हैं वड़ा बंदा ओके मैंने डाउन कर गे पूरी तरीके से फिनिस भी दे दिया है अब आगे बढ़ते हैं यहां पर और बंदा होना चाहिए मुझे फोटेशेप सुनाई दिया वड़ा बंदा मैंने इसे डामेज दिया है इसे अच्छी तरीके से मारेंगे वो बंदा डर चुका है और हमें उसके डर का फाइदा उठाना है तो रस करते हैं सिधा वड़ा बंदा हील कर लेते हैं खुद को उसने वाल लगा लिया सिधा रस करेंगे फिनिश करते हैं फिनिश भी कर लिया उके यहांपर बंदा और होना चाहिए मुझे नहीं पता है धूडबना पड़ेगा यहांपर और बंदा है या फिर नहीं इसके पास देख लेते क्या है इसके पास काम का चीज तो है मेडिकिर भी मिला है, इनलर भी मिल चुका है इससे मैं कुछ ख़ड़ी लेता हूँ क्योंकि मुझे 3 लेवल का आर्मर चाहिए तो मैंने वेस्ट ले लिया है 3 लेवल का और यहाँ मैंने स्कोब बगिरा सब कुछ ले लिया है आगे बढ़ते हैं और अब देखते बंदे कहां पर है और मुझे लगता है पिक पूरी तरीके से खाली हो चुका है लेकिन फिर भी देख लेते हैं अब हम लोग क्या करेंगे नीचे चलते हैं बीमा सकते के तरफ यहाँ पर बंदा देखने को जरूर मिलेगा क्योंकि जो जो मेन मेन पलेस है वहाँ पर बंदा आता है यहाँ फुल स्कॉड आता है इसलिए हमें जाना होगा वहाँ बंदा ओके फिनिस कर लिया यह उपने स्कॉड का लाष्ट बंदा था और यह आ रहाता साथ बीमा सक्ती की तरफ से लेकिन हम लोग बीमा सक्ती की तरफ ही चलेंगे वहाँ पर एक वाल लगा है वहाँ पर बंदा होना चाहिए आगे बरते हैं आभी तुरंद वाल लगा है यहाँ पर बंदा जरूर होगा All राइट Finish भी कर लिया आगे चलते हैं मुझे लगा ही था यहाँ पर बंदा होगा ही होगा इसका मतलब बीमा सक्ती पर अभी भी बंदा होगा और जिसे हमने पहले फिनिस किया वो किसी दूसरे स्क्वाइड का बंदा होगा तो मैंने यहाँ पर लूट बगेरा कम्प्लीट कर लिया अब नीचे चलते हैं बीमा सक्ती की तरफ आगे बरते हैं बंदा होना चाहिए रहा बंदा मुझे पर रज़ कर रहा है एक और बंदा है हील करते खुद को फड़ाबढसे नीचे से एक और बंदा आ रहा है उसे भी फिनिस करेंगे आने देखें फिनिस करेंगे इसे भी फिनिस कर लेते हैं इसे भी मैंने पूरी तरीके से फिनिस कर लिया है अब आगे बढ़ते हैं उस तरब भी बंदा होना चाहिए उस तरब जाकर देखना होगा यह दोनों के दोनों बंदा डाउन हुआ है इसका मतलब यहाँ पर और भी बंदा होगा आगे चलते हैं क्योंकि यहाँ पर जब भी उतरता है रेंक गेम में तो सारे के सारे स्कॉट एक साथ ही लैंड करता है अपना रेंक बचाने के लिए फटा वर्षे नीचे चलते हैं तब तक आप लोग वीडियो को लाइक कर लो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल नोटिफिकेशन को ओल पर सेट कर लेना उपर चलते हैं बंदा होना चाहिए यह तो उपर जाने के बाद ही पता चलेगा ओके उपर आ चुके हैं बंदा ढूडते हैं बंदा मिल गया एक बंदा दिखा डाउन दे दिया फिनिस करेंगे पूरी तरीके से फिनिस भी कर लिया एक बंदा गारी से आ रहा है उस तरह फड़ाबट चलते हैं वो इधर ही आ रहा है इधर ही आ रहा है मुझप पर रस करने के लिए तेरी तो डाउन दे दिया इसे पूरी तरीके से फिनिस कर लेते हैं उपर चलेंगे वेहिकर लेके मुझे पर अरस कर रहा था फिनिस कर दिया ये बंदा भी डाउन हुआ है इसका मतलब इसका टीमेट यहाँ पर होगा मुझे ढूनना पड़ेगा कि इसका टीमेट कहाँ पर है तो हम लोग क्या करेंगे फड़ावर्स से देख लेते हैं चारो तरफ इसका टीमेट है या फिर नहीं यहाँ पर तो मुझे कोई भी देखने को नहीं मिला है फड़ावर्स हम लोग क्या करेंगे आगे बढ़ते हैं और इस तरब उसका teammate हो सकता है तो ये तो check करने के बाद ही पता चलेगा यहाँ पर कोई भी नहीं है इस तरब भी कोई भी नहीं है वरा बंदा down दे दिया finish कर लेते हैं पूरी तरीके से मुझे लगता है सिधा rush कर देते हैं ये भी बंदा down हुआ है इसका main बंदा अभी भी गायब है लास्ट वला बंदा finish कर लेते हैं इसे finish करके अपना kill secure कर लिया है फुरा सा loot कर लेते हैं क्यूंकि मुझे ammo की जरुवत है तो मैंने ammo बगेरा तो ले लिया है लेकिन और अब देखते हैं कि बंदे कहां पर है आज हम लोग भुया करके ही मानेंगे सबसे ज्यादा kill करके नीचे चलते हैं हो सकता है कि clock tower से कोई बंदा इस तरफ आ रहा होगा जो हमारी हाथ हो लग जाए उसे हम लोग निप्टा देंगे इस तरफ भी देख लेते हैं हम लोग दुबारह से पीक पर आ चुके हैं वा रा बंदा दिख चुका में बंदा फिनिश भी कर लिया उपर से मार राइ कोई वा रा बंदा इसे हमने पूरी तरिके से फिनिस भी कर लिया है आगे बढ़ते हैं और अब देखते बंदे कहाँ पर है बंदा होना चाहिए वो रहा बंदा क्या मैंन कोई मार रहा है यह बंदा आया वोल लगा लिए अरस्ट करेंगे सिधा उसे डाउन दे दिया लेकिन कोई मुझे मार रहा है और यह बंदा भी रिवाइब हो जाएगा मेरे पास सिर्फ एक ही ऑप्सन जीप लाइन लेकर निकलना होगा क्योंकि यहाँ पर पूरा स्कोट था और मेरा हैल्थ भी काफेजदा कम हो गया था यहाँ पर लैंड करते हैं उसके बाद दोबारा से जाएंगे रस करेंगे सकते हैं ट्राइ करते हैं किल करने के इधर से एक बंदा आ रहा है गारी से आने देते हैं यहाँ है बंदा क्या मैं यह रुखने का नाम ही नहीं ले रहा ओके स्टॉप करते हैं वह गारी जा रहा है मैं उससे छोरूंगा नहीं किल कर लिया, फिनिस करेंगे फिनिस भी कर लिया है और देखते हुआ पर कौन सा बंदा है बंदा हुआ होना चीवरा बंदा एक को डाउन दे दिया, दूसरा दिखा ओके, पुरा स्कॉर्ड हमने वाइप कर दिया है अब बचाए सिर्फ लास्ट का एक बंदा उसे हम लोग अच्छी तरीके से किल करेंगे वो पताने कैसा बंदा है यह तो जब उससे फाइट होगा तो पता तो चली जाएगा बंदा कैसा है यहाई कहीं होना चाहिए क्योंकि यहाँ पर काफिजदा फारिंग हुआ है तो बंदा इसी के असपास होगा कहाँ है बंदा यह रह बंदा फिनिस कर लिया और यहाँ पर हम लोग उने भीया कर लिया वीडियो कैसा लगा कोमेंट करके बता दिना वीडियो को लाइक कर लेना चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लिया